डॉक्टर साहब, योगी सरकार में जो कानून व्यवस्था है वो पहले से बेहतर हुई है या बुरी हुई है, और उसका क्या आंकलन है आपके अनुसार?
देखिए, मेरा मानना इसमें बड़ा सिंपल है। योगी जी के राज में हमने इनका पहला भी टेन्योर देखा। पहले टेन्योर में के बाद में जो जनता ने उनको चुना वो लॉ एंड ऑर्डर के माध्यम से ही इनको चुना। पब्लिक इस बात से बड़ी खुश थी कि महाराज ने जो लॉ एंड ऑर्डर है इसके ऊपर खास तवज्जो दे रखी है। जो रूटीन क्राइम्स थे वो बिल्कुल बंद हो चुके हैं। चेन स्नैचिंग, गाड़ी में से कुछ छीन के भाग जाना, पर्स छीन के भाग जाना, इस तरह की चीज़ों को उन्होंने पूरी तरीके से कंट्रोल किया और उस चीज़ को जनता ने उनको दोबारा से ताज पहनाया। सेकंड बार में उन्होंने जो अपने जो प्रिंसिपल्स बना रखे हैं कि माफिया राज को, गुंडा राज को, जो लगभग पिछले 17 से पहले जो लगातार चले आ रहा था, कुछ हर ज़िले में कुछ ना कुछ लोग ऐसे थे जिनका राज चलता था। अब मैं कह सकता हूं कि किसी भी ज़िले में कोई भी माफिया राज, कोई भी ऐसी स्थिति में नहीं है कि किसी की ज़मीन को पकड़ के बैठ जाए या ज़बरदस्ती कब्जा कर ले या पब्लिक को डराए धमकाए। इस तरह की चीज़ों से पब्लिक में बड़ी राहत है।
तो यानी कि आपका मानना है कि कानून का जो अभी है वो बहुत अच्छा है कानून व्यवस्था।
नहीं, कानून व्यवस्था में तो देखिए पुलिस के ऊपर उन्होंने शिकंजा काफ़ी कस रखा है और इससे हम लोग आम जन मानस इससे यही चाहेगा कि इसी तरीके से अगर अगले 10 साल भी अगर इसी तरीके से सख्ती बनी रहे तो यहाँ रामराज आने की संभावना पूरी बन जाएगी।
सर, क्या नाम है आपका?
हरविंदर सिंह जी।
हरविंदर जी, योगी राज में कानून व्यवस्था की बात करें तो वो पहले से बेहतर हुई है या बुरी है?
पहले से काफ़ी बेहतर हुई है।
क्या आधार है उसका आपको, मतलब क्या मानते हैं?
उसका आधार कानून व्यवस्था तो पहले से बेहतर है, बल्कि अगर किसी का कोई भी केस कोर्ट में चल रहा है तो अदालत की इंतज़ार ज़रूर करनी चाहिए, उसकी इंतज़ार ज़रूर करनी चाहिए। एकदम वो वाली व्यवस्था कोई भी अपने हाथ में नहीं लेनी चाहिए।
यानी कि आपका कहना है कि कानून व्यवस्था बेहतर है, लेकिन जो इस तरीके के मामले उसमें इंतजार,
इस तरीके कोई भी मामला अगर कोर्ट में चल रहा है तो कोर्ट का इंतज़ार करना ज़रूरी है। कोर्ट की रेपुटेशन, कोर्ट की जो है हर चीज़ जो है अपने हाथ में लेनी ठीक है।
लेकिन कानून व्यवस्था पहले से बेहतर।
पहले से कानून व्यवस्था बेहतर है।
पहले क्या क्या दिक्कतें आती थी और आप क्या
पहले टाइम टाइम बे टाइम लूट मार ये वो काफ़ी तेज़ी के साथ था। ख़ास तौर पर मतलब हमारे मेरठ शहर, मेरठ या मेरठ मुजफ्फरनगर कई बहुत शहर लिस्टेड थे पहले से। काफ़ी वो उसमें यह है कि पुलिस के ऊपर सख्ती होने की वजह से काफ़ी तेज़ी के साथ सुधार है।
काफ़ी सुधार है।
क्या नाम है आपका?
शकील अहमद।
शकील जी, योगी राज में कानून व्यवस्था बेहतर हुई है या बुरी है, क्या मानते हैं आप?
देखिए, ऐसा है, हम तो शरीफ और ईमानदार आदमी हैं और हम तो ये समझते हैं कि जो भी योगी जी कर रहे हैं बेहतरीन कर रहे हैं, फर्स्ट क्लास कर रहे हैं, रफ एंड टफ। देखो, बेईमानों के साथ बेईमानी और ईमानदारों के साथ ईमानदारी कर रहे हैं वो।
क्या आधार है आपका उसका, मतलब क्या आधार मानते हैं आप?
आधार ये है कि अगर हमें कोई शिकायत होगी तो हमें पूरा यकीन है कि वो इतने ईमानदारी से काम लेंगे कि हम सीधे लखनऊ जाएंगे उनके पास। और उम्मीद है, मैं ये नहीं कि मैं मुस्लिम हूँ, उम्मीद है कि वो मेरा काम करेंगे क्योंकि मैं शरीफ और ईमानदार आदमी हूँ।
क्या क्या देखा, मतलब क्या आपको लगता है कानून व्यवस्था किस तरीके से बेहतर है, क्या ऐसे काम है
देखिए, ऐसा है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि योगी जी का नाम लेती प्रशासन एक मिनट में अलर्ट हो जाता। सबसे बड़ी खूबी की बात यह है।
तो बेहतर है? आप बेहतर
बहुत बढ़िया भाई साहब, मैं तो कहूँ कि उसके अलावा आना ही नहीं चाहिए। हाँ, ये दोगली पॉलिसी करने वाले लोग हैं, अखिलेश या मायावती मुसलमान के पीछे से वोट लेते हैं, पीछे छुरा मारते हैं। भाई अगर ये तो सबके खिलाफ है, ऐसी बात नहीं कि हिंदू के खिलाफ नहीं है, जो करप्ट है उनके भी खिलाफ है, ऐसी बात नहीं है।
बेहतर हुई है या खराब हुई है? ये बताइए,
देखिए सर, टोटल मिला के बेहतर हुई है पहले के मुकाबले। पहले जो हाल था उससे अच्छी है। हाँ, ये नहीं कि 100% कभी सही नहीं होता। अगर नंबर दिए जाएँ योगी जी को तो पहले अगर 20 और 30 नंबर का काम करते तो 80 नंबर और 70 नंबर का काम ही कर रहे। तो हम आधार किसी चीज़ का सबसे ज़्यादा तो ये है कि गुंडागर्दी कंट्रोल हुई है पहले के मुकाबले।
आधार क्या है आपका? आधार क्या है, मतलब क्या आधार है आप,
आतंकवाद तो ख़त्म ही है, कोई जानबूझ के भी करे उसको इन्होंने पनपने नहीं दिया। आतंकवाद तो बिल्कुल नहीं पनपने दिया इन्होंने, ठीक है। माफियागर्दी खत्म हुई है, हिंदू हो मुसलमान हो सब पे कार्रवाई हुई है। अगर मुसलमान ज़्यादा होगा बदमाश तो उस पर ज़्यादा होगी, हिंदू ज़्यादा होगा तो उस पर ज़्यादा होगी। जिसकी शिकायत हुई है उस पर कार्रवाई हुई है हमेशा। ऐसा नहीं हुआ कि उस पर कार्रवाई ना हो, चाहे बीजेपी का हो या दूसरी किसी भी दल का हो।
ये बात कुल मिला के मानना है आप?
कुल मिलाकर यह पहले के मुकाबले अच्छा है। हाँ, 100% नहीं है, चोरी वगैरह ज़्यादा हैं, ये चीज़ें ज़्यादा हैं, दुर्घटना ज़्यादा होती है, उसमें योगी जी कुछ नहीं कर सकते दुर्घटना के बारे में। तो कुल मिला के हम संतुष्ट हैं और आगे आगे अच्छा ही होगा जो भी होगा।
क्या नाम है आपका?
समीर एडवोकेट।
समीर जी, योगी राज में बात करें तो कानून व्यवस्था पहले से बेहतर हुई है या खराब हुई है?
देखिए, जैसे आज हालात चल रहे हैं उससे तो कानून व्यवस्था जो अभी एक इंसिडेंट हुआ है पुलिसकर्मियों द्वारा जो किया गया है, वो पीछे वापस गए हैं, तो उससे कानून व्यवस्था का एक धब्बा लगा कि हमारी पुलिस इतनी कमज़ोर कैसे हो गई, इतना बड़ा एक इंसिडेंट हो गया, और जो कि न्यायिक हिरासत में था, कन्विक्शन का था और न्यायिक हिरासत में उसे लेकर आए थे, उसके बावजूद ऐसा, तो ये तो कानून व्यवस्था का झोल है।
कानून व्यवस्था वैसे बेहतर हुई है या खराब?
नहीं, वैसे देखो जो क्रिमिनल से जो अपराधी प्रवृत्ति के वो थोड़ा छुपे हैं, मगर मुझे लगता नहीं कि उसमें भी हो रहा, क्योंकि अपराध बढ़ रहे हैं। आप पिछला रिकॉर्ड निकाल के देख लें, नई नई घटनाएं और जो क्राइम नंबर हैं, जो थाने में क्राइम नंबर है जो हर साल होते हैं, पिछले 10 साल का रिकॉर्ड वो उसी के बराबर में लेवल में चल रहा है, कोई कम नहीं हो।
तो आपका आधार यही है जो आप मानते हैं कि
जी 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 जी। तो थाने वाइज जो है जो देखा वही क्राइम नंबर आप हर लिस्ट निकाल लीजिए, उतनी बैठ रहा वो लेवल उतना बैठ रहा।
अच्छा लेवल मतलब कोई।
और मेरा तो ये मानना है कुछ डर की वजह से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, इसका मतलब अपराध तो हो रहा है, कॉम्प्रोमाइज़ डर की वजह से कर रहे होंगे, ये है।